Good morning guys, welcome back to my channel and welcome back to another vlog. कैसे हो आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सभी अच्छे हो। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आज मैं फ़्लाइट के लिए निकलूंगी। अभी बैक टू बैक फ़्लाइट है मेरी। एक दिन छुट्टी मिली थी बीच में, मैंने उसमें काफ़ी सारा टाइम मेरे पेरेंट्स के साथ बिताए और थोड़ा रिजुविनेट भी हो गई हूँ। चलो शुरू करते हैं। सुबह उठ गई मैं, उठ के नहा ली और अभी मैं स्किन केयर करूँगी और उसके बाद मुझे थोड़ा सा हेयर ड्राई करना पड़ेगा। पहले नहा लेती, मतलब टाइम होता तो फिर एयर ड्राई भी करती, पर अभी एयर ड्राई करने का टाइम नहीं है मेरे पास, तो मैं ऐसे हेयर ड्रायर से ड्राई कर लूंगी। और स्किन केयर मैं हमेशा अच्छे से करती हूँ। यहाँ पे देखो मेरे टेबल में जो एक हैंडल है ना ऊपर चला गया और वीडियो में इतनी ऑड दिख रही है। पर कभी कभार क्या होती है कि मतलब जब मैं वीडियो बनाती हूँ तब नहीं दिखता ना, बाद में जब एडिट करती हूँ तब दिखता है। और सारे क्लिप्स जो है वो चेक करना भी मेरे लिए पॉसिबल नहीं रहता, because जब मैं Vlog करती हूँ तब दिन भर सारे ही जो मेरे स्टेप्स है जो भी मैं करती हूँ सब कुछ रिकॉर्ड करती हूँ। And look at the mirror, आप लोग बोले थे कि न्यूज़पेपर से करने के लिए, and I don't purchase newspaper, तो न्यूज़पेपर से करने की तो मौका नहीं मिली, पर दूसरी चीज़ों से मैंने बहुत कोशिश करा है, पर ये वाइट कास्ट रह जाती है। मैं जो भी लिक्विड यूज़ करूँ और जितना भी कोशिश करूँ नहीं होता है। So I think I need to buy a newspaper और फिर देखना पड़ेगा कि आपका जो वो हैक है वो काम करती है कि नहीं। I am sure कि वो काम करेगी, because आपने जो भी चीज़ें मुझे रिकमेंड करे हैं इतने दिन में ना, सारी ही चीज़ें अच्छा काम किया। चलो Penny को ब्रेकफास्ट खिला दी हूँ, मेरे मम्मी पापा चले गए हैं, तो आज मैं फ्लाइट के लिए निकलूंगी और कल मेरी स्टैंड बाई है। आज मेरी चार सेक्टर फ्लाइट है, तो आंटी आएगी और लंच खिलाएगी Penny को, फिर एक बार शाम को भी आएगी। और अभी मैं चाय पी लेती हूँ। आंटी बहुत इंसिस्ट करती है मुझे कि इससे पहले थोड़ा कुछ खा के जाया करो, because it's like morning, but then फिर अगर मैं फ़्लाइट में लंच करूँगी ना तो काफ़ी लेट हो जाती है। बट सुबह उठ के ना मुझे राइस खाने का मन नहीं करता और सुबह में मुझे कुछ भी खाने का मन नहीं करता, बट I think मुझे कुछ खा के जानी चाहिए इसके बाद। पता है, देखती हूँ टाइम होगी कि नहीं। और ये वाले कमरे में ही रहती हूँ आजकल मैं, पता नहीं क्यों ये वाला कमरा मुझे ज़्यादा कोजी लगती है। और फिर पीछे में मैंने ना ये कर्टन्स लगाए, एक तो स्किन केयर वीडियोस फिल्म करने के लिए, और ये कर्टन भी नहीं है, ये एक बेडशीट है, पर मैंने इसको एज अ बैकग्राउंड यूज़ करूंगी सोचकर ही खरीदी थी। एक तो यहाँ पर मैं स्किन केयर और मेकअप के वीडियोस फिल्म करती हूँ क्योंकि सामने में एकदम एक बड़ा सा विंडो है जिसकी वजह से मुझे कोई और आर्टिफिशियल लाइट की ज़रूरत नहीं होती है। जैसे कि अभी भी आप जो देख रहे हो ये नॉर्मल लाइक सनलाइट है, and this is the best you know. और शायद ऐसा सबके साथ होती होगी कि आप अपने कमरे जो है, घर जो है, कितनी भी साफ रखो, एक कोना ऐसी होती है जहाँ पे थोड़ी सी चीज़ें मेसी रहती है ना। So this is that corner जो मैंने पीछे छुपाया है। वहाँ पे एक क्लोथ हैंगर है जिसमें मेरे रेगुलर पहनने के कपड़े रहते हैं। मैं कितना भी कोशिश करूँ उसको अरेंज करके रखने की, कभी कभार अगर अरेंज भी है ना फिर भी that looks lil messy in the videos. I don't know why, that is the reason I have kept this curtains. ये मैं कभी कभार हटा देती हूँ, कभी कभार फिर वीडियो जब मैं फिल्म करती हूँ तभी इसको लगा देती हूँ। मैं फ्रेंड्स देखती हूँ, एक टीवी शो है, शायद आप में से कुछ लोगों को पता होगा, शायद सभी को पता होगा। So I am a big fan of Friends, और वहाँ पे कैरेक्टर है मोनिका जो बहुत ही ज़्यादा ऑर्गेनाइज्ड है और हर चीज़ें जहाँ पे जैसी रखनी चाहिए वैसी ही रखती है और बाकियों को भी बोलती है कि वैसे ही रखो। और एक दिन क्या होगी कि उनके हस्बैंड को एक ऐसे रूम दिखेंगे उनके अपार्टमेंट में, जो कि कभी उन्होंने देखा ही नहीं इसके अंदर क्या है, और उनको थोड़ा सा ऐसे सस्पेक्ट होगा कि इसके अंदर है क्या। फिर फाइनली जब वो खोलेंगे देखेंगे कि वहाँ पे सारे ऐसे मेसी सामान रखा हुआ है, मतलब जो भी हम डंप कर देते हैं। मतलब ऐसा होता है ना कि हम चीज़ें हैं जो फेंक देनी चाहिए पर फिर भी दिल के तसल्ली के लिए हम उसको रख देते हैं कहीं पर कि पता नहीं कभी काम में आ जाए, है ना। तो वो एक आदत होती है मेरे में बहुत ज़्यादा है। मैं तो बक्सा भी नहीं फेंकती हूँ, पता है, चीज़ों को यूज़ कर लेती हूँ उसके बाद वो बॉक्स भी नहीं फेंका जाता है मेरे से। This is kind of a syndrome. और हाँ, तो मोनिका भी ऐसे, जो भी इंसान है ना, कितनी भी ऑर्गेनाइज हो, फिर भी एक जगह ऐसी होती है जहाँ पे वो थोड़े चीज़ें मेसी रखते हैं। मेरा भी एक कॉर्नर है जहाँ पे चीज़ें थोड़ी मेसी है। और आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताना कि आपके घर पे भी ऐसा कोई कॉर्नर है या कोई रूम है या कोई जगह है जहाँ पे आपने थोड़े ऐसे सामान मेसी रखे हुए हैं। चलो अभी यही सब बात करते करते मैं रेडी हो गई और आज मेरी मेकअप काफ़ी सुंदर लग रही है टू बी ऑनेस्ट। अभी ना एयरपोर्ट के लिए निकलती हूँ, मेरे कैब आ गए हैं और चाय हर रोज़ ठंडी हो जाती है। वैसे तो आजकल मुझे कोल्ड टी पीने का ही आदत हो गया, गर्म तो चाय मैं पीती नहीं हूँ, ल्यूकॉम पीती हूँ और कभी कभार रेडी होते होते पूरा ही ठंडा हो जाता है। फिर मैं निकल गई थी एयरपोर्ट के लिए। अभी ट्रैफिक तो नहीं मिली, आज मिलनी चाहिए थी, वैसे इस समय थोड़ी सी ट्रैफिक होती है पर मिली नहीं है। ये मेरी एयरक्राफ्ट है जो मैं आज लेके जाऊंगी। चार सेक्टर फ्लाइट है मेरी और यहाँ पे एक छोटू सी एयरक्राफ्ट टेक ऑफ कर रही है। मैं ऑपरेट करती हूँ एयरबस ए थ्री ट्वेंटी और ये जो एयरक्राफ्ट टेक ऑफ हो रही है ये ए टी आर है। अब मेरे पास एक ही एयरक्राफ्ट ऑपरेट करने का लाइसेंस है। वैसे तो crew members at a time three aircraft operate कर सकते हैं, मतलब थ्री टाइप्स ऑफ एयरक्राफ्ट। पर हर एक एयरक्राफ्ट के लिए अलग अलग ट्रेनिंग होती है और हर साल उस ट्रेनिंग को फिर से रिन्यू करनी पड़ती है। मतलब इनिशियली एक तो एक डेढ़ महीने की ट्रेनिंग है और फिर हर साल ऐसे कुछ दो दिन के रिफ्रेशर ट्रेनिंग भी होंगे। चलो अभी मैं आ गई हूँ घर और घर आने के बाद Penny को मखाना खिला रही हूँ। थोड़ी देर में डिनर करेगी पर आते ही खाना मांगती है, तो इसीलिए मैं मखाना खरीद के रखती हूँ ताकि जब भी मांगे तो फिर मैं कुछ दे पाऊँ। उसको कुकीज़ वगैरह नहीं सूट होती हैं। मैंने मतलब पेट्स के लिए जो स्पेशल कुकीज़ आती है ना, उनके हेल्थ के लिए अच्छा है, वो भी मैंने लिया है। But somehow I think she is allergic to those, तो उसको पेट में प्रॉब्लम हो जाती है। And makhana has helped a lot क्योंकि बहुत हल्का फुल्का होती है, फिर उसको थोड़ी सी एसिडिटी और गैस की भी जो प्रॉब्लम है वो भी ठीक हो गई है अभी। चलो अभी मेकअप रिमूव कर लेती हूँ, फिर I take shower और फिर मुझे पूजा भी करना है। अभी शाम हो गई है ऑलरेडी। मैं थोड़ी जल्दी करने की कोशिश करूंगी क्योंकि सिक्स थर्टी मुझे सात बजे से पहले पूजा करनी है। मैं थोड़ी सी कोशिश करती हूँ हेयर को सेव करने के लिए because tomorrow is my stand by and you never know, you know कभी भी बुला ले। और मेरे हेयर थोड़े सेट नहीं रहते तो मुझे अजीब सा फीलिंग आती है, लाइक मेकअप इधर उधर फिर भी चलेगा पर my hair has to be proper. आज मेकअप रिमूव करने के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ माइसेलर वाटर। आप लोगों में से कोई मुझे बोल रहे थे कि ये माइसेलर वाटर से आपके काजल जो है वो रिमूव नहीं होती है। अब ऐसे हो सकती है because काजल जो है वो थिक होती है कभी कभार कोल काजल, और मैं नॉर्मली ऐसे बहुत थिक काजल यूज़ नहीं करती तो मेरे तो सारी ही मेकअप रिमूव हो जाती है इससे। पर अगर आपके लिए काम नहीं करता you can use something else जो अच्छी काम करती है।
और नहीं तो आप ऐसे कोकोनट ऑयल यूज़ कर सकते हो बस आइज़ के लिए, और बेबी ऑयल भी यूज़ कर सकते हो जस्ट एट that portion जहाँ पे वो मेकअप रिमूव नहीं कर रही है। वैसे तो I don't prefer to use coconut oil and all because my skin is very oily और उससे मेरे को पिंपल आती है, नहीं तो मेरे पोर्स क्लॉग्ड हो जाते हैं। अभी मैं दिन में कर रही हूँ वॉइस ओवर, थोड़ी सी इधर उधर के नॉइज़ आएंगे आपको क्योंकि मैं तो रात को इतनी फ्लाइट्स कर रही थी ना, so I was unable to manage time कि मैं रात को वॉइस ओवर करूँ, नहीं तो मैं अर्ली मॉर्निंग भी उठ के वॉइस ओवर कर लेती हूँ आजकल, पता है उस समय भी नॉइज़ कम रहती है, मतलब सुबह के पाँच बजे तक नॉइज़ कम रहती है, पाँच बजे के बाद थोड़ी थोड़ी करके नॉइज़ आनी चालू हो जाती है। फिर फिर भी मैं छः बजे तक कर सकती हूँ। क्या होती है कि इसमें ना थोड़ी टाइम वेस्ट होती है ऐसे समय में। अगर मैं रात को करती हूँ, अर्ली मॉर्निंग करती हूँ ना, तो एक घंटे में वॉइस ओवर कंप्लीट हो जाती है मेरे ऐसे फोर्टीन फिफ्टीन मिनट्स के वीडियो में। पर अगर मैं इस समय करती हूँ तो मुझे ऑलमोस्ट दो घंटे लग जाते हैं। क्यों? क्योंकि ऐसे समय में देखो जब मैं वॉइस ओवर कर रही हूँ, बीच में बात करते करते ऐसे कोई आवाज़ आ जाती है, एक जैसे अभी आ रही है थोड़े थोड़े, तो ये सारे क्लिप्स को मैं डिलीट कर देती हूँ। और जैसे अभी भी आई ना, तो ये सारों को मैं डिलीट कर देती हूँ और दोबारा से फिर से रिकॉर्ड करती हूँ, तो उसमें डबल टाइम कंज्यूम होती है। कभी कभार होता है कि मैं फ्लो में एक बात करती हूँ, एक टॉपिक रहती है और फिर डिलीट करने के बाद मैं भूल जाती हूँ कि क्या बात किया था, तो उसमें डबल टाइम वेस्ट हो जाती है। थोड़ी सी वेस्ट तो नहीं बोलूँगी, इन्वेस्ट हो जाती है। चलो अभी मैं पूजा कर रही हूँ और हाँ सात बजे से पहले कर लिया मैंने पूजा। मम्मी बोलती है कि बहुत लेट नहीं करनी चाहिए, पर क्या करूँ मैं आने में ही लेट हो गई ना, नहीं तो I prefer to do my puja जब ऐसे शाम हो रही होती है ना, like five thirty six o'clock, पर आज थोड़ी लेट हो गई, कोई बात नहीं, भगवान समझते हैं सब कुछ। अभी मैं ये सारे लाइट्स ही जलती है मेरे यहाँ पे, ट्यूब लाइट है, but then I don't prefer those white lights any more, you know, मुझे ऐसे येलो लाइट्स ही पसंद है। और ये मेरे फ्लेमलेस कैंडल्स जो बहुत ही हैंडी आई है, पता है ये जलती रहती है। इसके अंदर दो ऐसे घड़ी में जो बैटरी लगती है ना वही बैटरी है, और जब से मैं खरीदी हूँ हर रोज़ ये जलती है चार पाँच घंटे करके, and then those batteries are still lasting, मतलब वो अभी तक ख़त्म नहीं हुई है। I am so surprised. ये बहुत ही अच्छा ऑप्शन है अगर आपको, आप भी ऐसे ह्यूमिड सिटी में रहते हो जहाँ पे गर्मी ज़्यादा है और आपको कैंडल्स के कुछ ऑल्टरनेटिव्स चाहिए जो कि एक सूदिंग सा light they, so you can think of this option. मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी। And yes I really like this. और कैंडल्स जो नॉर्मल कैंडल होती है ना उसमें आपको मॉनिटर करनी पड़ती है, specially for a person like me जो चीज़ें भूल जाते हैं उनके लिए तो थोड़ी रिस्की है, इसीलिए मैं हमेशा प्रेफर करती हूँ कैंडल्स जलाऊँ तो मैं उसी समय थोड़ी देर के बाद ही बुझा देती हूँ और वो आसपास ही रहती हूँ मैं, नहीं तो मैं भूल जाती हूँ। जैसे हमारे जो वो कैंडल्स है ना, जो पॉट के क्या बोलते हैं उसको, सेंटेड कैंडल्स, वो तो एक डब्बे के अंदर आती है, that is still safer, पर फिर भी उसको भी मॉनिटर करना ज़रूरी रहता है। अभी मैं चाय पी ली थी और पीने के बाद मुझे भूख लगी है, so I am having puff rice. This looks like something some different kind of a dish, but no, ये पफ राइस है, मतलब मूढ़ी, in Bengali we call it मूढ़ी। हल्का फुल्का ही खाने का मन कर रहा है मुझे, I am लिल टायर्ड, तो चलो खाना खा के सो जाती हूँ मैं जल्दी। क्यूकम्बर और अनियन के साथ मैंने थोड़ा सा मिर्ची डाल के, थोड़ा ऑयल और नमक डाल के एक वो बना लिए थे। हम बंगाली में ये बहुत फेमस है, पता नहीं आप लोग खाते हो कि नहीं। So I have had my dinner and it was really delicious.
एक चीज़ की कमी थी वो कि मम्मी करके नहीं दी है, तो मम्मी जब परोस के देती है ना तब उसमें एक अलग ही टेस्ट आती है। मैं खुद करती हूँ तो वो ठीक ठाक रहता है, मतलब मम्मी के हाथों में ही जादू है, पता है। चलो अभी Penny भी आ गई है सोने के लिए, Penny को खाना भी खिला दी थी ऑलरेडी और अभी सो जाती हूँ मैं। I today I will sleep, ऐसे सोते ही सो जाऊँगी because I am tired. मुझे सोने में तभी प्रॉब्लम होती है जब मेरे को मतलब ऐसे एक दिन छुट्टी मिल जाती है और घर पे आप कितना भी काम करो, my mom says this and this is so true कि घर पे आप कितना भी काम करो फिर भी आप ऐसे टायर्ड नहीं होते हो जैसे आप बाहर काम करने से होते हो। जैसे बाहर काम करके आती हूँ ना मैं, आके एकदम सोते ही सो जाती हूँ, पर घर पे मैं पूरा दिन भी काम करूँ हाउस होल्ड के, फिर भी सोने के बाद नींद नहीं आती है। सो येस then हम लोग सो गए थे और सुबह मैं उठी कुछ like eight thirty nine o'clock, क्योंकि इस समय झाड़ू पोछा करने के लिए जो आती है वो आ जाती है और मोस्टली इस समय मैं उठ जाती हूँ। इसके बाद क्या हुई, उठने के बाद अचानक से मुझे एक कॉल आए और मेरे को ये पता नहीं जब भी मन में एक बार लगती है ना कि शायद मुझे कल बुला ले टाइप, वो मुझे लग रही थी <laughs> कल जब मैं मेकअप रिमूव कर रही थी और देखो मेरे को लगा और सच में बुला लिए। So I am going for another four sector flight today. अब ये हमारी जॉब की रियलिटी है, क्या कर सकते हैं, I can not be upset about it, it's okay, I can manage. चलो अभी मैं यहाँ पे वेट कर रही हूँ, मेरी एयरक्राफ्ट आ गई है पर वहाँ पे डीबोर्डिंग चल रही है, तो तब तक मैं मैं बाकी दूसरे एयरक्राफ्ट देख रही थी। मुझे एयरक्राफ्ट बहुत अच्छे लगते हैं, so I love the you know it has become my second home of course, क्योंकि इतने सालों से मैं यहीं पे आधा टाइम तो यहीं पे बिताती हूँ, आधा से भी ज़्यादा, but also I am very comfortable in that atmosphere now. मतलब मेरी तबीयत थोड़ी ख़राब भी रहती है ना, मैं फ्लाइट पे चली जाती हूँ तो मैं भूल जाती हूँ सब कुछ। The moment I wear my uniform, I wear makeup and I get ready, I forget about everything else except one day मेरे को ऐसे फ्लाइट में बुखार आ गई थी, पता नहीं क्यों थी। एंड मेरे को ऐसी चार सेक्टर फ्लाइट थी, Bagdogra back and again Bagdogra back. तो बागडोगरा करके आ गई, फिर कोलकाता में हम डेढ़ दो घंटे बैठे होते थे, फिर अगेन बागडोगरा जाते थे। तो बागडोगरा चली भी गई और उसके बीच में मुझे अचानक से ऐसे मतलब shivering, I was feeling very cold. तो मैं मेरे कलीग से पूछ रही थी कि आपको भी ठंड लग रही है क्या, एसी कम ज़्यादा कर देते हैं थोड़ा। And then I saw AC is twenty three में है, तो फिर बोल रही नहीं मुझे तो नहीं ठंड लग रही है। तो मुझे फिर रियलाइज़ हुआ कि अच्छा मुझे बुखार आ रही है। अब ऐसा नहीं था कि मैं गिर रही थी, बट उस समय एक अजीब सी फीलिंग आती है आपको पता है, ना ही तो आप सो पाते हो, ना ही तो बैठ पाते हो, ना ही तो खड़े हो पाते हो, मतलब it's very annoying kind of a feeling. तो वो मुझे हुई, पर बागडोगरा से Kolkata is just half an hour, तो मैंने वो फ्लाइट करके घर आ गई थी और उसके बाद मेरी छुट्टी थी तो दो दिन में मैं रिकवर भी हो गई थी। अभी देखो मैं नहा ली हूँ, but I don't take head shower at this time because बाल ऐसे भीग जाते हैं तो फिर मुझे ठंड लगेगी। वैसे भी बारिश हुई है तो वेदर थोड़ी सी ऐसी नॉर्मल है, ठीक ठाक है। आ, मैं नहाने के बाद आज पूजा तो नहीं करूँगी बिकॉज़ काफ़ी लेट हो चुकी है, तो फिर मैं बस ऐसे नॉर्मल प्रेयर कर लेती हूँ और फिर जाके अभी मैं बहुत टायर्ड फील कर रही हूँ बिकॉज़ चार सेक्टर बैक टू बैक हो गई ना दो दिन। वैसे मैं थोड़ी सी टायरिंग हो जाती है। कल भी मेरी फ़्लाइट है, जब भी दो फ्लाइट के बीच में मुझे एक दिन स्टैंड बाई मिलती है तो मैं उम्मीद करती हूँ कि इसमें मुझे बुलाएंगे नहीं, पर कभी कभार अर्जेंट रिक्वायरमेंट में बुलाते हैं। वैसा हर बार नहीं होती है, sometimes like eighty percent of the time नहीं बुलाते हैं, ट्वेंटी परसेंट कभी कभार हो जाती है। और ऐसे होने में मैं तो आजकल थोड़े बहुत प्लान करके रखती हूँ ना मेरे स्केड्यूल, तो वैसे में मैं वीडियो भी डालना मिस कर देती हूँ बिकॉज़ वो मेरे को टाइम नहीं मिलता फिर। बट येस, मैनेज तो वैसे ही करना पड़ेगा, है ना। चलो अभी मैं डिनर कर रही हूँ। पेनी खाना खा के फिर आ गई है मेरे को मांगने के लिए। देखो यहाँ पे रोटी मांगती है। आज मैंने वैसे रात को उसको रोटी दी हूँ, आजकल मैं रात को डिनर में पेनी को भी रोटी दे रही हूँ ताकि she also gets use to, नहीं तो राइस खा खा के क्या पता कल कोई रेजिस्टेंट हो जाए कोई भी चीज़। आप लोग मुझे ये भी बोलते हो कि आप राइस खाते हो और फिर भी ऐसे फिट कैसे रहते हो। अब फिट का तो पता नहीं, मैं बस पतली रहती हूँ बिकॉज मैं जितना खाना खाती हूँ उससे ज़्यादा काम कर लेती हूँ तो मेरे वेट लूज हो जाते हैं। पेनी भी सेम है, पेनी भी राइस खाती है दिन में तीन बार, पर फिर भी मोटी नहीं होती है। देखो हम दोनों सिमिलर है। I don't know it is good और bad, for my profession is good because हर तीन महीने में वेट चेक होती है और वेट थोड़ा ज़्यादा होने से फिर आपको डाइटिंग करनी पड़ती है, एक्सरसाइज करनी पड़ती है, lot of headache you know. चलो अभी मैं सो जा रही हूँ और आप भी अपना ध्यान रखिएगा। Thank you so much for all the warm wishes and all the warm messages आपने किया है, मुझे डीएम भी किए हैं, and thank you for making me feel कि I am not alone and you all are there with me. और ये मेरे लिए बहुत ज़्यादा मैटर करती है। मुझे बहुत अच्छी लगी जो मैसेजेस मैंने पढ़ा है, जो कमेंट सेक्शन में मैंने पढ़ी है। आप बस ऐसे ही सपोर्ट करते रहिएगा, मैं आपके साथ मिलूंगी फिर से। आप अपना ध्यान रखिएगा, वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और कमेंट सेक्शन में बताइएगा आपको ये वीडियो कैसी लगी। Thank you so much once again, bye bye, take care, see you soon.